आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आपके लिए लेके आए हैं वीआई vodafone idea के लिए दो बड़ी खबरें। क्या होगा इंपैक्ट उन खबरों का, पूरा सरल भाषा में व्याख्या की जाएगी और साथ ही साथ में आपको बताया जाएगा टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर क्या है रणनीति, क्या रहेंगे सपोर्ट और क्या होगा रेजिस्टेंस, ताकि आपको बाइंग लेवल मिल सके। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। अगर हम सबसे पहले बात करें, सुप्रीम कोर्ट ने एजीआर ड्यू में राहत दी थी। जो टोटल ड्यू है उसको 10 आसान किस्तों में साल दर साल अगले 10 साल तक पे कर सकती है कंपनी। पर अभी दोनों कंपनियों ने, भारती एयरटेल और आज vodafone idea ने सुप्रीम कोर्ट के बोला है कि एजीआर ड्यू की कैलकुलेशन में गलती है। उसका पूरा विश्लेषण करते हैं। अगर यह खबर सही निकलती है, अगर ये कैलकुलेशन में गलती आती है तो आइडिया के शेयर और तेजी से भागेंगे। देखिए समझाते हैं, प्रिंट मीडिया की न्यूज है, उन्होंने कहा है that company have not been accounted for in AGR demand issue by department. Payment made जो किया गया था उनके द्वारा वो इन्होंने नहीं कंसीडर किया है एजीआर ड्यूज में। तो कैलकुलेशन गलती है, ऑलरेडी भारती एयरटेल ने अप्रोच कर लिया सुप्रीम कोर्ट को। अब वोडाफोन ने भी करेक्शन के लिए बोला है कि एजीआर असेसमेंट का करेक्शन किया जाए। इन्होंने पिटीशन फाइल किया है सारी की सारी टेलीकॉम कंपनीज ने कि इसको फर्दर रिकैलकुलेट किया जाए और डबल काउंटिंग को अवॉइड किया जाए ताकि some revenue items in AGR demand में फर्दर रिड्यूस हो सके। इन पर्टिकुलर अगर आप PSTN related call charges and for roaming charges actually paid to the other operators, तो इन्होंने कहा है जो डिडक्शन हुए हैं has not been given corresponding to these two things. तो इसका जो एरर है, अमाउंट ऑफ एरर है, वो करीब करीब 6000 करोड़ के आसपास है, जो प्रिंसिपल अमाउंट है, और उसके ऊपर से फिर interest, penalty and interest on penalty charges, ये सारे के सारे जब कैलकुलेशन की जाएगी तो मोटा मोटा बनके 7000 करोड़ का फर्क पड़ेगा, जो कि एक समझिए एक तरह से उनका नेट प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगा आने वाले 10 सालों में। हर साल 700 करोड़ के प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी, जो कि एक बड़ा अमाउंट है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब चलकर दूसरी खबर की बात करते हैं। दूसरी खबर है corresponding to the internet speed. Of course it depends on your area. जब हम अपने नेटिव प्लेस जाते हैं तो वहां पर हमारे घर के जस्ट 3 घर छोड़कर एक टावर है, जिसकी वजह से आइडिया की स्पीड बहुत तेज रहती है। वहां पर आइडिया की स्पीड बहुत ज्यादा रहेगी, जहां भी आप टावर रहेंगे उसके आसपास स्पीड रहेगी, बट हमारे अपने घर में यहां पर स्पीड थोड़ी कम रहती है रिलेटिवली बात की जाए। बट वोडाफोन और आइडिया की स्पीड नेक टू नेक है जनरली, जहां भी आप अगर जाएंगे vodafone idea versus a Bharti Airtel की।
जो ट्राई का डाटा आया है उसके अकॉर्डिंगली डाउनलोड स्पीड सबसे ज्यादा भारती एयरटेल की है, उसके पीछे है vodafone idea, और अपलोड स्पीड में vodafone idea ने भारती एयरटेल को भी मात दे दिया है। देखिए बताते हैं यहां पर, अगर आप कोई चीज को डाउनलोड करना चाह रहे हैं, जैसे मूवी डाउनलोड करके देखना चाहते हैं, तो उसके लिए इन्होंने बताया है कि भारती एयरटेल की 10 एमबीपीएस स्पीड है मेगाबाइट पर सेकंड, वहीं पर वोडाफोन की 9.4 है, तो 0.6 एमबीपीएस वोडाफोन की कम है। जियो महज 6.5% है, तो वहां इंफ्रास्ट्रक्चर ज्यादा अच्छा नहीं है। अब यही चीज अगर आप देखेंगे अपलोड स्पीड में तो वोडाफोन की 5.1 एमबीपीएस है और एयरटेल की 4.2 एमबीपीएस है, तो एयरटेल यहां पर पीछे है अपलोड करने के रेफरेंस में। जियो की 3.4 और बीएसएनएल सबसे पीछे 1.7। तो ये सारा का सारा ट्राई का डाटा है जो आपके लिए प्रस्तुत कर रहे हैं। अब जरा हम इसकी कुछ फंडामेंटल व्यूज देखते हैं आइडिया के आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए आपकी। तो देखिए 33,000 करोड़ की कंपनी है, इसको एक तरह से लार्ज कैप की तरह से आप ट्रीट कर सकते हैं। हमारी सलाह रहेगी कि आप इसमें अप टू 10% मैक्सिमम अलोकेशन अपना कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। सेल्स की दृष्टि से देखा जाए तो 10,000 करोड़ की सेल्स है ऑन एवरेज, कभी 11,000 करोड़ भी होती है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। पर प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है क्योंकि यहां पर एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा है इनके। 10,000 करोड़ की सेल होती है पर 13,000 करोड़ का एक्सपेंडिचर रहेगा, तो उससे प्रॉब्लम रहेगी आने वाले समय में। अगर होल्डिंग देखें तो प्रमोटर के पास 72% है और रूमर ये भी चल रही है कि वो ओएफएस बहुत जल्दी लाने वाले हैं जो कि उनके ऑपरेशन एक्सपेंसेस में हेल्प करेगा। एफआई की होल्डिंग 6% और पब्लिक की होल्डिंग 20% के आसपास है, जो कि एक अच्छा साइन माना जा सकता है। अब अगर हम इसकी कुछ और चीजें देखें, उससे पहले आपको बताएं, please consult your financial advisor before investing in trading. Technical analysis के माध्यम से हमें पता लगेगा कि आगे की क्या पोजीशन बन रही है। तो एलिगेटर इंडिकेटर ने अपना गैप बढ़ाता चला गया है और यहां से और ऊपर जाने की उम्मीद रहेगी आने वाले समय में। तो एलिगेटर इंडिकेटर ने clear cut buy signal generate किया हुआ है। अगर आज इंट्राडे का परफॉर्मेंस देखें तो खुला करीब बारह रुपए तीस पैसे के आसपास और उसने फिर यहां पर थोड़ा नीचे जाने की कोशिश की, उसके बाद बारह रुपए बीस पैसे गया और फिर बाद में तो एकदम गिरावट आई और ग्यारह रुपए पिछहत्तर पैसे पर जाकर बंद हुआ है इंट्राडे के बेसिस पर। यही चीज अगर आप बुलिंजर बैंड पर देखें तो बैंड के बाहर निकलने के बाद बैंड के अंदर आया है, पर इंटरेस्टिंग बात यह है जो गैप है ग्यारह रुपए छत्तीस पैसे से लेकर ग्यारह रुपए पचास पैसे के बीच में, ये गैप बहुत इंपॉर्टेंट गैप है। अगर ये गैप फिल नहीं हुआ तो यहां से और फर्दर ऊपर जाने की उम्मीद रहेगी। अगर एक बार फिल हो जाता है तो हो सकता है ये ग्यारह रुपए तक आ जाए। तो यहां पर बहुत अच्छा स्ट्रेटेजी रहेगा, आप इसकी क्वांटिटी स्टैगर्ड में खरीदिए। पहली क्वांटिटी ग्यारह रुपए पचास पैसे पे खरीद सकते हैं, दूसरी क्वांटिटी आप दस रुपए अस्सी पैसे पे खरीदने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको प्रॉफिटेबल रहे।
आरएसआई की दृष्टि से 67 है, तो यहाँ से थोड़ा सा हो सकता है नीचे का रुख और बनाए आने वाले समय में। मैकडी ने इसको पिछले 10 दिनों से बाय सिग्नल जनरेट करके रखा हुआ है। देखिए यहाँ से अगर आप देखेंगे उस टाइम पे इसका भाव दस रुपए ग्यारह रुपए के आसपास था, ग्यारह रुपए के बीच में काफी अच्छा बाय सिग्नल जनरेट किया, अभी ग्यारह रुपए पिछहत्तर पैसे के आसपास चल रहा है। तो मैकडी का प्राइस यहाँ पर अभी भी ऊपर की तरफ को ही चल रहा है। तो टेक्निकल दृष्टि से जैसा हमने लेवल्स बताए आप उन पर खरीद सकते हैं। और अगर आप लॉन्ग टर्म का होल्ड कर रहे हैं, हम डे वन से आइडिया में बुलिश हैं दोस्तों, हमने इसको अपने चैनल पर फाइव बाय फाइव रूल के महत्व से भी बताया है। और अगर आप इसमें पैसा ज्यादा कमाना चाहते हैं और स्टॉक मार्केट में लर्न करना चाहते हैं तो आप हमारे को Day Trading का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम हैंड होल्ड कर कर आपको ट्रेडिंग सिखाएँगे, बाकायदा लाइन बाय लाइन बताएँगे कि कैसे हो रहा है काम। और हमारा आइडिया का टारगेट आने वाले ढाई से तीन साल के अंदर पचास रुपए का है। अगर आप हमारी पेड सर्विस में इंटरेस्टेड हैं तो मेल ड्रॉप कीजिए। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.